नमस्कार दोस्तों, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का THE EDUCATOR के प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम लोग टीचिंग एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Positive and Negative words, यानी कि CDP और पेडागोजी में जो भी आते हैं क्वेश्चंस, उनका सॉल्यूशन आप कैसे करोगे। उसका सॉल्यूशन करने का तरीका होता है एक आसान सा, जिसमें आप एलिमिनेट कर पाओ ऑप्शंस को, और ऑप्शन को एलिमिनेट करने में आपको negative और Positive words बहुत हेल्पफुल होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देर की। देखो, पहला है अवसर। अवसर क्या होता है? अपॉर्चुनिटी, यानी कि आप अगर बच्चों को अपॉर्चुनिटी दोगे, वो आके सामने से आके सारे सॉल्यूशन को करके दिखाए, तो ये क्या है? एक Positive वर्ड है। इससे बच्चे का क्या होगा? विकास होगा। ये ऑप्शन, यही Positive वर्ड है, इसको आप समझ पाए। अब देखो अगला, सृजनात्मकता, यानी कि क्रिएटिविटी। अब क्रिएटिविटी की बात हो रही है, यानी कि बच्चा को आप क्रिएटिव होने दोगे। आपने कोई चीज़ का आंसर पूछा, उसने आपके जो आपने क्वेश्चन आंसर अगर लिखा दिया हो, उसके अलावा इतर, इसके अलावे अगर उसने कुछ अपने मन से छोटी बातें कही, इवन कोई भी उन्हें छोटे मोटे सेंटेंसेस में जोड़ के आपके लिए वो आंसर लेके आया, तो उसे आप क्या करो, अप्रिसिएट करो, ताकि वो फिर से क्या हो, अपने मन से सोच के लिख पाए, ना कि वैसे भी आप देख लो क्वेश्चन में एक बार एक जो है इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ चीज़ होता है, परीक्षार्थी अपने यथासंभव जो है प्रश्नों के उत्तर अपने शब्दों में दे, यानी कि क्रिएटिविटी आपको दिखानी है। चलिए अब, अब देखो अगला, अगला है स्वाभाविक। स्वाभाविक का मतलब क्या हुआ? नेचुरल वे में, यानी कि बच्चे को आप ऐसा एटमॉस्फेयर दे दो ताकि वो क्या हो, नेचुरल वे में पढ़ सके, नेचुरल वे में आपको रिएक्शन दे पाए, अपने आ, आपके क्वेश्चंस को वो सही ढंग से डील कर पाए। ये हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब देखो समावेशी, यानी कि इंक्लूसिव, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात हो रही है यहाँ पे। इंक्लूसिव एजुकेशन में क्या होता है? इंक्लूसिव यानी कि सब कोई को समाहित कर लेना, यानी कि जो बच्चे कमज़ोर हैं उनको भी शामिल करना, जो बच्चे बहुत तेज़ हैं, बहुत ब्राइट हैं, है ना, उनको भी आपने अगर इसमें ऐड कर लिया, और जो हैंडीकैप्ड हैं यानी कि जो दिव्यांग बच्चे हैं, अगर आपने उनको भी ऐड कर लिया, तो ये समावेशी शिक्षा है जहाँ पे सबको जोड़ के बात की जा रही हो, सबको एक साथ लेके जाने की बात की जा रही हो, वो क्या होगा? Positive टर्म होगा। ये भी सही है, इसे आप समझ पाए हो। अब देखो स्वयं को खोजना, यानी कि डिस्कवरी, अपने आप को डिस्कवर करना। बच्चा अगर खुद से कोई चीज़ को खोज करके आपको आंसर ला के दे रहा है तो that is very good thing that is happening. तो देखो इससे क्या फ़ायदा होगा, स्वयं को वो खोजेगा तो स्वयं को खोजेगा यानी कि आपको क्या मिलेगा, एक क्रिएटिव आइडिया वो ला के देगा। ये भी अच्छा, यानी कि ये Positive वर्ड है। अब देखो विभिन्न, यानी कि डाइवर्सिटी, इसका मतलब हुआ कि अलग अलग चीज़ें। अगर आप बच्चों को अलग अलग क्रियाकलाप कराओगे तो वो अलग अलग चीज़ को डील करके अच्छे से ला के दे पाएगा। जैसे देखो, अगर आपने किसी को अंकुरन के बारे में समझाना हो तो आप क्या करते हो, आप बाहर में जाके दे सक दिखा सकते हो कि देखो आम का ये गुठली फेंका हुआ है, कुछ दिनों के बाद इससे पेड़ निकलेगा।
सिमिलरली अब कुछ बच्चे को क्या करेंगे, घर में जाके वो चने का एक्सपेरिमेंट कर लेंगे कि उन्हें भिंगा के कपड़े से बांध देंगे तो उसमें अंकुरन होगा, तो वो उससे सीख सकते हैं। और कुछ बच्चे ब्लैक बोर्ड का जो पिक्चर है उससे भी देख के समझ सकते हैं। यानी कि डिफरेंट डिफरेंट आपको क्या करना है, एक्टिविटी लाना है। ये भी क्या है, Positive वर्ड है। अब देखो चाइल्ड सेंटर्ड यानी कि बाल केंद्रित शिक्षा, एन सी एफ 2000 में यही बात कही गई है। 2005 में क्या हमें क्या लाना है, हमें लाना है बाल केंद्रित शिक्षा, यानी कि बालकों को सेंटर में रख के कोई भी चीज़ को सोचना, उसके उसके अकॉर्डिंग करिकुलम को बनाना, यानी कि ये भी Positive वर्ड है। अब देखो प्रत्यक्ष ज्ञान अर्जन, प्रत्यक्ष यानी कि सामने में वो ज्ञान को क्या कर पाए, अर्जन कर पाए, यानी कि वो सामने में देख के, प्रत्यक्ष का मतलब ये होता है कि उसके सामने प्रैक्टिकल हो, बिल्कुल आंखों देखी बातें हो, इससे क्या होगा, वो ज़्यादा सीख पाएगा। अब देखो चित्र या वीडियो से वो क्या सीख पाएगा, चित्र और वीडियो अगर दिखाओगे तो वो क्या कर पाएगा, रियल लाइफ से कनेक्ट कर पाएगा। अब अगर आपने पिक्चर बना दिया और उससे भी ज़्यादा बेटर हो कि आप अगर उसे कोई वीडियो पे एनिमेस एनिमेटेड के थ्रू या फिर एनिमेशन के थ्रू या फिर पिक्चर के थ्रू अगर आपने दिखा दिया तो वो उसको ज़्यादा देर ज़्यादा देर तक याद कर पाएगा। और वैसे भी ह्यूमन का जो सेंस ऑर्गन है वो आई सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है, यानी कि ये अभी क्या है, Positive वर्ड है। अब देखो लैंग्वेज का प्रयोग यानी कि भाषा का प्रयोग, और हम लोगों को पता है कि बच्चों को क्या किया जाता है, बच्चों को किया जाता है लैंग्वेज जो है उसका वो क्या किया जाता है लैंग्वेज के बारे में कि मातृभाषा का यूज़ किया जाना चाहिए, यानी कि बच्चा जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल है उसे उसी वे में एक्सप्रेस करने दो आप। This is another positive word. अब अगले करके देखो करके करके सीखना या प्रयोग, देखो यानी कि अगर वो खुद से करके सीखेगा तो वो ज़्यादा अच्छे से सीख पाएगा। जैसे अगर बच्चे को आपने बताया कि ये जो है ऐसे फोल्ड करोगे तो ये हवाई जहाज़ बनेगा, आपने वो ब्लैक बोर्ड पे ला के आर्ट एंड क्राफ्ट के टीचर ने ये सब बता दिया क्लासरूम को, तो बच्चा ने तो देखा समझा लेकिन उसने किया नहीं। अगर वो खुद से ये प्रैक्टिकल दो तीन बार कर ले तो उसके दिमाग में क्या होगी, एक हेलीकॉप्टर के जो है या फिर ये होम बनाने का वो जो कागज़ से बनाया उन्होंने, तो वो क्या होगा, उसके दिमाग में कॉन्क्रीट आइडिया जाएगा, वो अच्छे से इसको समझ पाएगा। तो ये तो थे दोस्तों Positive words. अब चलते हैं negative words की ओर। देखो negative words क्या होता है, केवल केवल मात्र एक ही, बिल्कुल ऐसे सेंटेंस जैसे आपको ऑप्शंस में दिखे उसे आप काटना, ये नहीं होगा। क्यों? केवल, अब मैं बोलूँ कि आप केवल एक ही टाइप से मतलब बना सकते हो चिकन, ठीक है, तो चिकन बनाने के कई अलग अलग तरीके हैं, अलग अलग रीज़न में अलग अलग वे में उसको कुकिंग किया जाता है। तो जहाँ पे केवल मात्र यानी कि नैरो किया जाए किसी भी डेफिनेशन को, वो क्या होगा, हमारा negative वर्ड होगा और इसे हम लोग कर देंगे कट। अब अगला देखो दंड या शिकायत। अगर बच्चे ने बदमाशी की तो आप क्या उसके गार्जियन से शिकायत लगा दोगे क्या? नहीं ना। या फिर उसे दंड दे दोगे। दंड देने की बात एन सी एफ 2005 में नहीं की गई है। मैं एन सी एफ 2005 पे जल्दी वीडियो लाने वाला हूँ। एन सी एफ 2005 में ये बात नहीं की गई है, तो ये भी ऑप्शन आपका क्या होगा, ये भी negative वर्ड हो जाएगा। बालक को गलत कहना, देखो बालक कभी भी गलत नहीं होते, ये बात याद रखना आप।
बालक को गलत आप नहीं कर सकते, उससे उसके क्या होगा, मेंटल पे स्ट्रेस पड़ेगा, उसको मेंटल स्ट्रेस नहीं देना है आपको। उसको क्या करना है, उसको आपको इनकरेज करना है, इन्फोर्समेंट उसको अंदर लाना है, इन्फोर्स करना है ताकि वो क्या कर पाए, अपने आप को अच्छे से एक्सप्रेस कर पाए। अब देखो रट लेना, याद कर लेना, दोनों बिल्कुल negative words हैं। रटने से काम नहीं चलेगा, रट्टे मारने से क्रिएटिविटी मर जाएगी उसके अंदर की, याद कर लेने से वो क्वेश्चन को पूछने के लायक नहीं बचेगा। जब वो करके सीखेगा तो उसके अंदर बहुत सारे प्रश्न जो है उसके दिमाग में पैदा होंगे। अब देखो अंक या परीक्षा, इसके अकॉर्डिंग हम लोग किसी का, किसी के पर्सनालिटी को नहीं जान सकते हैं, है ना। बहुत से लोग हैं जो क्या हैं, जैसे बिल गेट्स दुनिया के अमीर, सबसे अमीर व्यक्तियों में से एक हैं वो, वो भी कॉलेज ड्रॉप आउट है, न्यूटन भी कॉलेज ड्रॉप आउट थे। तो जो अलग बड़े-बड़े व्यक्ति हैं, यानी कि आप सिर्फ परीक्षा या एक मार्कशीट के अकॉर्डिंग किसी को नहीं बोल सकते कि ये बहुत अच्छा है या ये बहुत ख़राब है। अब देखो ट्यूशन या कोचिंग, अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आप कर रहे हो डिस्क्रिमिनेट कि किसी के पास अमीर अमीर बच्चे हैं तो वो ट्यूशन जा सकते हैं, कोचिंग जा सकते हैं, जो कमज़ोर हैं वो नहीं जा सकते। तो ये सब चीज़ नहीं करनी है आपको, स्कूल में ही आपको ऐसी शिक्षा देनी है ताकि सब कोई को इक्वल जानकारी मिल पाए और वो आगे बढ़ पाए। तो अब अगला देखो अध्यात्म या दर्शन। देखो धर्म को शिक्षा से नहीं जोड़ा गया है इंडिया में, India is a secular country. अब देखो अपेक्षा, यानी कि किसी को क्या करना, लज्जित करवा देना क्लासरूम में, किसी को क्या करना, बुली कर देना, बुलिंग कर देना, यानी कि उसकी टांग खिंचाई कर देना, या फिर उसे किसी किसी गधा बैल, ये सब सेंटेंस यूज नहीं करना है हमें, तो ये भी कटेगा। अब देखो नियंत्रण, यानी कि डोमिनेट कर देना। अब बच्चे के ऊपर आप डोमिनेट, ओ जल्दी से बना के दिखाओ नहीं तो ये कर देंगे, पिटाई हो जाएगी तुम्हारी, ये सब करोगे तो वो खुल के काम नहीं कर पाएगा, ये भी आपका negative वर्ड। अब देखो जेंडर बायस, ये भी कटेगा। लैंगिक रूढ़िवादिता, यानी कि लड़कियां मैथ्स में कमज़ोर होती है, ये एक जेंडर बायस है बहुत आम तौर पे। लड़कियां बाहर नहीं जा सकती है पढ़ने के लिए, वो क्या आउट ऑफ टाउन नहीं जा सकती है, वो घर छोड़ के नहीं जा सकती है, उसे घर में ही रहना, तो ये सब जेंडर बायस है ये सब। या फिर लड़के जो है अच्छे से गाना नहीं गा सकते हैं, लड़कियां अच्छे से गाना गा सकती है, ये सब क्या है, जेंडर बायस है, और ये सब negative टर्म आएगा। ये सब आपको काट देना ऑप्शन को देखने के बाद, इसको क्या करना है, एलिमिनेट कर देना है। कठोर कठोर बनने की बात, रिजिड होने की बात नहीं करनी है, ना ही अनुशासन, कठोर अनुशासन में रखना है। अब देखो आपको क्या करना है, ना ही उन्हें ज़्यादा पनिश करने की ज़रूरत है, उन्हें समझाना है ताकि वो अच्छे से अपने आप को एक अच्छे पर्सनालिटी में डेवलप कर पाएँ। तो ये था दोस्तों हमारा Negative and Positive words का एक छोटा सा सीरीज। अब देखो अगर जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा देना ताकि वीडियो की जो भी नोटिफिकेशन आएगी आपको पता लगते रहेगी। Thank you so much दोस्तों, आपने अपना कीमती समय दिया। Keep learning, keep growing. Thank you.